या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। नवरात्रि यानी नौ रातें, इन नौ रातों और दस दिनों के दौरान shakti swaroopa देवी के नौ रूपों की पूजा की जाती है। दसवां दिन दशहरा के नाम से प्रसिद्ध है। नवरात्रि वर्ष में चार बार आता है। पौष नवरात्रि, चैत्र नवरात्रि, आषाढ़ नवरात्रि और अश्विनी नवरात्रि। नवरात्रि प्रतिपदा से नवमी तक मनाया जाता है। नवरात्रि के नौ रातों में तीन देवियों महालक्ष्मी, महासरस्वती और durga के नौ स्वरूपों की पूजा होती है, जिन्हें navdurga कहते हैं। इन नौ रातों और दस दिनों के दौरान shakti swaroopa देवी के नौ रूपों की पूजा होती है। durga का मतलब जीवन के दुख को हटाने वाली, अर्थात durga दुर्गति नाशिनी, समस्त कष्टों से छुटकारा दिलाने वाली देवी माँ durga स्वरूपा। नवरात्रि पर्व के दूसरे दिन माँ brahmcharini की पूजा अर्चना की जाती है। साधक इस दिन अपने मन को माँ के चरणों में लगाते हैं। ब्रह्म का अर्थ है तपस्या और चारिणी यानी आचरण करने वाली। इस प्रकार brahmcharini का अर्थ हुआ तप का आचरण करने वाली। नवरात्र में durga पूजा के अवसर पर विविध विधि विधान हैं। माँ durga के नौ स्वरूपों की पूजा अर्चना में आइए जानते हैं दूसरी देवी brahmcharini के बारे में। भगवान शंकर को पति रूप में प्राप्त करने के लिए घोर तपस्या की थी। इस कठिन तपस्या के कारण इस देवी को तपश्चारिणी अर्थात brahmcharini नाम से जाना गया। माँ durga की नौ शक्ति का दूसरा स्वरूप brahmcharini का है। यहाँ ब्रह्म का अर्थ तपस्या से है। माँ durga का यह स्वरूप भक्तों और सिद्धों को अनंत फल देने वाला है। इनकी उपासना से तप, त्याग, वैराग्य, सदाचार और संयम की वृद्धि होती है। brahmcharini का अर्थ तप की चारिणी यानी तप का आचरण करने वाली देवी का यह स्वरूप पूर्ण ज्योतिर्मय और अत्यंत भव्य है। इस देवी के दाएं हाथ में जप की माला है और बाएं हाथ में ये कमंडल धारण किए हुए हैं। पूर्व जन्म में इस देवी ने हिमालय के घर पुत्री के रूप में जन्म लिया था और नारद जी के उपदेश से भगवान शंकर को पति रूप में प्राप्त करने के लिए घोर तपस्या की थी। इस कठिन तपस्या के कारण इन्हें तपश्चारिणी अर्थात brahmcharini नाम से जाना गया। एक हजार साल तक इन्होंने केवल फल फूल खाकर बिताए और सौ वर्षों तक केवल भूमि पर रहकर शाक पर निर्वाह किया। कुछ दिनों तक कठिन उपवास रखे और खुले आसमान के नीचे वर्षा और धूप के घोर कष्ट सहे। तीन हजार वर्षों तक टूटे हुए बिल्व पत्र खाए और भगवान शंकर की आराधना करती रही। इसके बाद तो उन्होंने सूखे बिल्व पत्र खाना भी छोड़ दिया। कई हजार वर्षों तक निर्जल और निराहार रहकर तपस्या करती रही। पत्तों को खाना छोड़ देने के कारण ही इनका नाम अपर्णा पड़ गया। कठिन तपस्या के कारण देवी का शरीर एकदम क्षीण हो गया। देवता, ऋषि, सिद्धगण, मुनि सभी ने ब्रह्मचारिणी की तपस्या को अभूतपूर्व पुण्यकृत्य बताया, सराहना की और कहा, हे देवी, आज तक किसी ने इस तरह की कठोर तपस्या नहीं की। ये तुम्ही से संभव थी। तुम्हारी मनोकामना पूर्ण होगी और भगवान चंद्रमौली शिवजी तुम्हें पति रूप में प्राप्त होंगे। अब तपस्या छोड़कर घर लौट जाओ, जल्द ही तुम्हारे पिता तुम्हें बुलाने आ रहे हैं। माँ ब्रह्मचारिणी देवी की कृपा से सर्व सिद्धि प्राप्त होती है। दुर्गा पूजा के दूसरे दिन देवी के इसी स्वरूप की दुर्गा पूजा के दूसरे दिन देवी के इसी स्वरूप की उपासना की जाती है। इस देवी की कथा का सार ये है कि जीवन के कठिन संघर्षों में भी मन विचलित नहीं होना चाहिए। माँ ब्रह्मचारिणी देवी की कृपा से सर्वत्र सिद्धि और विजय की प्राप्ति होती है। दुर्गा पूजा के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी के स्वरूप की उपासना की जाती है। इस दिन साधक का मन स्वाधिष्ठान चक्र में शिथिल होता है। इस चक्र में अवस्थित मन वाला योगी devi maa की कृपा और भक्ति प्राप्त करता है। navratra के दूसरे दिन ऐसी कन्याओं का पूजन किया जाता है जिनका विवाह तय हो गया है, लेकिन अभी शादी नहीं हुई है। इन्हें अपने घर बुलाकर पूजन के पश्चात भोजन कराकर वस्त्र, पात्र आदि भेंट किए जाते हैं। प्रत्येक व्यक्ति के लिए आराधना योग्य श्लोक सरल और स्पष्ट है। या देवी सर्वभूतेषु मां brahmcharini रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। हे मां, सर्वत्र विराजमान और ब्रह्मचारिणी के रूप में प्रसिद्ध अम्बे, आपको मेरा बार बार प्रणाम है। मैं आपको नमन करता हूँ, आपकी पूजा आराधना करता हूँ। अगली कड़ी में कल हम बात करेंगे navratra के तृतीय दिन की देवी चंद्रघंटा के बारे में। यदि आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। devi maa की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। जय माँ दुर्गे।